नमस्कार, मैं प्रिया बौद्ध Prime News24 में आपका स्वागत है। खबर गुरदासपुर पंजाब से है, जहां के गांव सेखा में हालात उस समय खराब हो गए जब गांव में बनी सीएनआई चर्च में काम करने में वहां बंदगी करने को लेकर गांव वासियों में विवाद खड़ा हो गया। गांव के एक वर्ग का कहना है कि गांव में बनी चर्च में पादरी जावेद मसीह प्रभु की बंदगी करेंगे, लेकिन गांव के कुछ शरारती लोग किसी और को चर्च में बिठाना चाहते हैं। सुबह जब पादरी जावेद मसीह चर्च में बंदगी करने पहुंचे तो मक्खन मसीह, सुच्चा मसीह और उनके साथियों ने उन्हें बाहर निकालकर गेट के दो ताले लगा दिए, जिसके बाद विवाद खड़ा हो गया। वहीं पुलिस ने मौके पर पहुंचकर माहौल को शांत किया। जानकारी देते हुए पादरी जावेद मसीह और गांव के लोगों ने बताया कि वह पिछले लंबे समय से चर्च की देखभाल करते आ रहे हैं और गांव के ही कुछ शरारती तत्व चर्च में किसी और को बिठाना चाहते थे। इसी बात को लेकर कोर्ट ने उन्हें स्टे भी दे रखा था, जिसमें साफ-साफ लिखा था कि पादरी जावेद ही मसीह चर्च की देखभाल करेंगे और गांव के दूसरे लोग बंदगी में सिर्फ हिस्सा ले सकते हैं। लेकिन जब कोर्ट ने आदेश का भी पालन नहीं हो रहा और गांव का माहौल खराब किया जा रहा है, चर्च पर कब्जा करना चाहते हैं वहां के लोग। इन्हीं शरारती तत्वों पर सख्त कार्रवाई की जाए ताकि गांव के लोग प्रभु यीशु का जन्म दिवस अच्छी तरह मना सके। Prime News24 के लिए पंजाब से जतिंदर कुंडल की खास रिपोर्ट। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और शेयर करें। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन को दबाकर हमारी ताजा तरीन खबरों से अपडेट रहें।